अस्सलाम वालेकुम my dear student, हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं chapter number 3 Journey of Chocolate. आपको पता है कि कोको ट्रीज पे कोको पॉड्स लगते हैं, उनको खोला जाता है, उनमें से बीन्स निकलते हैं, उनको ड्राई किया जाता है, फिर उन्हें ग्राइंड किया जाता है, फिर उनमें फ्लेवर मिक्स किए जाते हैं और फिर पैकिंग करके Chocolate आपकी खिदमत में पेश की जाती है। ये है Journey of Chocolate. और इसी तरह हमारी ज़िंदगी भी एक जर्नी है, सफ़र है। हम पैदा होते हैं, स्कूल जाते हैं, फिर काम करते हैं और फिर दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो हम हर नमाज में अल्लाह से दुआ मांगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते पे चला। वो सीधा रास्ता कौन सा है? सच का रास्ता है और वो कुरान पढ़ने से पता चलता है। आज हम करेंगे irregular plural nouns. Plural nouns singular वाहिद को कहते हैं, प्लूरल जमा को कहते हैं। नाउन्स को Urdu में इसम कहते हैं। Most nouns in English are made into plural nouns by adding an S to the singular form. यानी ज़्यादातर नाउन्स जो हैं उन्हें सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए, वाहिद से जमा बनाने के लिए सिर्फ उनमें एस ऐड कर दिया जाता है। जैसे ये है कैट, एक कैट, ये है सिंगुलर, और अगर हमने इसका प्लूरल बनाना है तो ये क्या है? कैट्स, तो हमने सिर्फ एस ऐड कर दिया। ये नॉर्मल सिंगुलर से को प्लूरल बनाने का रूल है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। ये क्या है? Chocolate. Chocolate का एक पीस है और इसको English में Chocolate लिखते हैं। और ये बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स हैं तो हम खाली एस ऐड कर देंगे सिंगुलर से प्लूरल बनाने में। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, ये क्या है? एक प्लांट है और ये क्या है? ये बहुत सारे प्लांट्स हैं, तो इसके प्लांट के आगे हमने एस लगा दिया, प्लांट्स यानी प्लांट एक पौधा और प्लांट्स बहुत सारे पौधे। ये हमारे पास सिंगल डिश है, ठीक है, इसको हम डिश कहते हैं। ये क्या है? बहुत सारी डिशेस हैं, तो हमने इसके आगे जब एस एच आता है तो उसके आगे ई एस लगा दिया, क्योंकि हम पहले पढ़ चुके हैं कि if the noun ends with the C H, S, S H, X और Z, add an E S to make it plural. यानी C H, S, S H, X और जी में से कोई लफ्ज़ जो है वो एंड पे आए तो हम उसके बाद ई एस लगाते हैं।
What is an irregular plural noun? ये तो इरेगुलर प्लूरल नाउन है, उससे वो क्या चीज़ है? An irregular noun is a noun that becomes plural by changing its spelling in other ways than adding an S or ES to the end of the word. Irregular noun में प्लूरल बनाने के लिए आपको स्पेलिंग तब्दील करना पड़ते हैं, आप सिर्फ एस और ई एस वर्ड के एंड में नहीं लगाते। हम आगे इसकी एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे ये क्या है? टूथ, एक दांत। दांत को English में टूथ कहते हैं और ये क्या है? बहुत सारे दांत। तो ये टूथ्स नहीं होगा, ये टीथ बन जाएगा। यानी हमने टीथ स्पेलिंग आप देखें तब्दील हो गए, टूथ से टीथ बन गए। तो ये इरेगुलर नाउन की एग्जाम्पल है। फिर ये देखें, ये क्या है? ऑक्स। बैल को ऑक्स कहते हैं और बहुत ज़्यादा बैल हों तो उनको हम ऑक्सन कहते हैं। ठीक है, ये इरेगुलर प्लूरल की एक और एग्जाम्पल है। फिर इसी तरह ये क्या है? फुट, एक पाँव, और ये क्या है? दो पाँव, इनको English में कहते हैं फीट। तो यहाँ पे भी देखें आपने फुट से फीट हो गए, स्पेलिंग चेंज हो गए। Write plurals of the given singular nouns. ये हमारे पास सिंगुलर नाउन्स हैं, हमने इसके प्लूरल बनाने हैं। ये क्या है? गूज, बतख को English में कहते हैं गूज। और ये हैं बहुत सारी बतखें, इनको क्या कहेंगे? गीज। हमने स्पेलिंग तब्दील कर दिए, ये बन है इरेगुलर नाउन। ये क्या है? फ्लावर, और ये हैं फ्लावर्स, तो ये रेगुलर प्लूरल नाउन है। फिर ये क्या है? मैन, और ये क्या है? मेन। आप देखें ये भी इरेगुलर प्लूरल नाउन है, इसमें मैन से प्लूरल में मेन हो गया है। नेक्स्ट है एप्पल। रोजाना एक एप्पल खाने से बंदा सेहतमंद रहता है। और ये क्या है? एप्पल्स। हमने एप्पल के एंड में खाली एस लगा दिया। ये क्या है? वॉच। और ये क्या है? वॉचेस। क्योंकि सी एच पे एंड हो रहा है तो इसलिए हमने ई एस लगा दिया एंड वर्ड में। इसको रिस्ट वॉच इसलिए कहते हैं कि हम इसे कलाई पे बांधते हैं और कलाई को English में रिस्ट कहते हैं।
O you who O you who believe fear Allah and speak words of truth. ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और हमेशा सच बोलो। तो हमें ज़िंदगी अच्छी तरह गुजारने के लिए सच का रास्ता इख्तियार करना है, सच बोलना है और सच्चे अमल करने हैं। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।